आज हम बनाएंगे Lasooni Methi. मेथी की लहसुन के साथ में यह सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है, पर इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लहसुन की मात्रा पड़ती है। तो वीडियो शुरू होने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब अवश्य कर लें। यहाँ हम एक कढ़ाई लेते हैं और उसमें एक छोटा चम्मच घी ऐड कर देते हैं। साथ में लहसुन की कलियाँ हमने लिए हैं सात से आठ, उन कलियों को भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। इसके बाद में जब ये अच्छे से भुन जाएगा तो उसके बाद में हम यहाँ पर मेथी लेंगे और मेथी को हमने इस तरह से काट कर और इसे डाल दिया है। डालने के बाद में इसे हम लो फ्लेम पर इसे भूनेंगे ताकि इसका जो कड़वापन है वह निकल जाए और आसानी से निकल जाएगा और बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी। हमें बस इस तरह से इसे चलाना है बिल्कुल लो फ्लेम पर और ढकना बिल्कुल भी नहीं है और ये जल्दी ही बन के तैयार हो जाएगी। इस तरह से अब हम इसे पका लेंगे। इधर दूसरी तरफ हम क्या करते हैं, एक जार ले लेते हैं और इस जार में कुछ सामग्रियां हैं जिन्हें हम डाल देंगे। सबसे पहले हम यहाँ दो छोटे चम्मच तेल डालते हैं। तेल डालने के बाद में मूंगफली डालेंगे। मूंगफली हमने यहाँ पर डाल दी है, हल्की भुनी हुई है जिनका हमने छिलका उतार लिया है और जिसे हम यहाँ डाल देते हैं। लहसुनी मेथी तिल और मूंगफली के बिना बिल्कुल भी नहीं बनती है। इसके बाद में दो छोटे चम्मच हम बेसन डाल देंगे। बेसन डालने के बाद में अब मैं इसमें कुछ सामान और है जिसे भी मैं डाल देती हूँ। लहसुन डाल दिए हैं क्योंकि लहसुन मेथी है तो लहसुन की मात्रा तो दोस्तों ज़्यादा ही डलेगी। इसके बाद में एक प्याज है जिसे भी काट के हमने डाल दिया है और इसे मिक्सर जार में हल्का सा पानी डाल के पीस लेंगे। इधर मेथी हमारी अच्छे से भुन चुकी है और अब हम इसे प्लेट में निकालने की तैयारी कर लेते हैं। सारी सारी मेथी को एक प्लेट में मैं यहाँ निकाल लेती हूँ। निकालने के बाद में हम इसी कढ़ाई में सब्जी तैयार करेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। तेल मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। तेल को अच्छे से हमें गर्म होने देना है। जब ठीक से गर्म हो जाएगा उसके बाद में हम यहाँ पर अजवाइन और जीरा डाल देंगे। इन्हें हल्का सा भून लेंगे। भूनने के बाद में हम यहाँ पर इसमें हींग पाउडर डाल देंगे। ये देखिए, जब ये अच्छे से भुन जाएगा तो उसके बाद में गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल कम ही रखना है, हाई फ्लेम तो बिल्कुल भी नहीं रखनी है। इसके बाद में अब हम इसमें डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च, इसमें हम यहाँ पर डाल देते हैं और इन्हें हल्का सा हम भून लेंगे। अब भूनने के बाद में अब इसे चला लेंगे चम्मच से एक बार। चलाने के बाद में अब मैं यहाँ पर डालूंगी प्याज। एक प्याज ली है जिसे हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसे भी हम यहाँ डाल देते हैं। हल्का ब्राउन होने तक हम इसे भूनेंगे। दोस्तों, आपने मेरा चैनल अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मेरे चैनल पर बहुत सी रेसिपियाँ हैं जिन्हें आप देखकर बना सकते हैं। साथ में प्याज भुनने के बाद में मैं यहाँ पर एक टमाटर लिया है जिसे छोटे टुकड़ों में काट कर मैं इसमें डाल देती हूँ। टमाटर गलने तक इसे पकाएंगे। पकाने के बाद में ही हम इसमें कुछ मसाले हैं जिन्हें डालेंगे धीरे धीरे। सबसे पहले हल्दी पाउडर डाल दिया है। हल्दी पाउडर डालने के बाद में अब मैं यहाँ पर नमक डाल देती हूँ। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम ज़्यादा जैसे भी है। इसके बाद में लाल मिर्च पाउडर लेंगे, ये भी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इन सबको अब हम चम्मच से चला लेंगे। बस इतना ही सामान पड़ता है, ज़्यादा सामान इसमें नहीं पड़ेगा। और अब मैं चम्मच से चला लेती हूँ ताकि मसाले और ये जो प्याज टमाटर हैं ये अच्छे से हमारे भुन जाएँ और जो हमारा तेल है वो ऊपर आ जाए, तो हमारी सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसे अच्छे से हम पहले भुनने देंगे। भुनने के बाद में अब हम क्या करते हैं, मिक्सर जार में जो हमने पेस्ट तैयार किया था उस पेस्ट को अभी हम यहाँ पर डालेंगे। तेल अच्छे से ऊपर आ गया है और अब मैं इस पेस्ट को डाल देती हूँ। ये पेस्ट ही इसकी जान है और इसे आप अच्छे से बना लेंगे ना तो आपकी जो लहसुनी मेथी है वो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। अभी हम इसे चला लेते हैं अच्छे से इस तरह से। और गैस की फ्लेम को आप लो ही रखें। अगर थोड़ा सा आपको गाढ़ा लगता है तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद में जो हमने methi भून के रखी थी उसे भी अब मैं यहाँ डाल दूँगी। अब इसे चला लेते हैं, बहुत धीरे धीरे हम इसे चलाएंगे। और एक बार आप इसे खाएंगे ना तो आपको ये टेस्टी लगेगी, क्योंकि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। और इसकी सब्ज़ी जो सर्दियों में बहुत अच्छी लगती है और इसे आप मक्के की रोटी के साथ खाएं तो आपको बहुत मज़ा आएगा। इसके बाद में मैंने लिया है घी। इस घी को एक छोटा चम्मच है जिसमें मैंने ये घी ले लिया है और घी से इसका जो अलग ही फ्लेवर आता है दोस्तों, तो आप तो घी तो ज़रूर डालें। और इसे अब हम चला लेते हैं और जब इसमें जो तेल है एकदम से ऊपर आ जाएगा तो आपकी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी।
आपको यह वीडियो पसंद आई तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर दें। धन्यवाद।